ये देखिए माशाल्लाह एकदम खाने में टेस्टी और दिखने में बहुत ही स्वादिष्ट Palaak paneer की रेसिपी आप लोगों के साथ आज शेयर करूँगी मैं, वो Dhaba style में, ढाबे का टेस्ट रहेगा। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो चलिए Palaak paneer बनाने की रेसिपी हम स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई में पानी उबालने के लिए रख दी थी और ये पालक है, उसको पहले अच्छे से वॉश करिए, उसमें का पूरा मैल सब निकल जाना पालक में का। उसके बाद हम इसको वॉश करके उबले हुए पानी में डालेंगे। थोड़ी देर ही उबालने का है, ज़्यादा देर तक का उसको उबालने का नहीं है। बीच बीच में चलाते जाइए जब तक इसका थोड़ा सॉफ्ट हो जाती नहीं। उसके बाद हम इसको निकालेंगे। गैस का फ्लेम बंद कर दीजिए। हाई फ्लेम पे दो मिनट तीन, दो से तीन मिनट तक का इसको अच्छे से उबालिए। उसके बाद इसका पानी से निथार के इसको ठंडे पानी में डालने का है अपने को, ठंडे पानी में। अगर ठंडा पानी नहीं है तो आप आइस क्यूब्स डाल के उसमें थोड़ा पानी डाल के करिए। अब इसको हम ठंडा हो गया है ये पालक, उसके बाद हम इसको ग्राइंडर में डालेंगे, मिक्सर में। उसके बाद हम डालेंगे इसमें, मैं यहाँ पर आठ से दस हरी मिर्ची ली हूँ और चार से तीन से चार लहसुन के कलियाँ ली हूँ। उसके बाद हम इसको अच्छे से ग्राइंड करके एक पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए इस तरह से हमें इसका पेस्ट बनाने का है। इसको साइड में रख देंगे और यहाँ पर मैं कढ़ाई में एक चम्मच OIL डालूँगी। उसके बाद एक छोटा सा BUTTER का क्यूब डालूँगी। अभी अच्छे से मेल्ट हो जाना चाहिए। गैस का फ्लेम लो पे रखिए। उसके बाद यहाँ पर मैंने पनीर के क्यूब्स ली हूँ। आप लोगों को जो साइज़ की पनीर होना है वो लीजिए आप। हम लोगों को ये साइज़ की पनीर बहुत पसंद है तो हम लोग ये पनीर लिए। उसके बाद हम इसको अच्छे से रोस्ट करेंगे। एक BUTTER में अच्छा सा फ्लेवर आ जाना चाहिए, पनीर में अच्छा सा फ्लेवर आ जाना चाहिए BUTTER का, और लगा एक गोल्डन ब्राउन हो जाना चाहिए फ्राई करते वक्त। ये देखिए इस तरह से माशाल्लाह दिखने में बहुत यम्मी यम्मी पनीर दिख रहा है। अब इसको निकाल लेंगे हम प्लेट में, इसको साइड में रख के वही कढ़ाई में हम BUTTER डालेंगे, फिर से BUTTER का क्यूब डालेंगे, इसको अच्छे से मेल्ट करेंगे। ये खाने में बहुत ही टेस्टी डिश है पनीर, Palaak paneer जो अपन ढाबे पे खाते हैं Palaak paneer, वो वाले स्टाइल में एकदम वही टेस्ट आता है। उसके बाद यहाँ BUTTER में मैं एक चम्मच ZEERA डालूंगी, उसके बाद दो से तीन इलायची, फिर दो से तीन लौंग और यहाँ पर छोटे से दालचीनी के टुकड़े। अब इसको हम रोस्ट करेंगे, अच्छे से तलेंगे। उसके बाद मैं यहाँ पर बारीक कटी हुई प्याज ली हूँ, एक मीडियम साइज़ की बारीक कटी हुई प्याज है, बारीक कटी हुई डालिए आप, लंबे लंबे मत डालिए, एकदम खाने में फिर लंबी लंबी आती है इस, मतलब। उसके बाद हम इस, इसको अच्छे से मिक्स करेंगे, स्टर करेंगे इस तरह से। इसके बाद हम इसके अंदर जो पेस्ट बनाए थे पालक का वो डालेंगे। पालक के अंदर मैंने हरी मिर्ची लहसुन डाली थी, आप चाहे तो इसमें पुदीना या कोथिमीर भी ऐड कर सकते हैं, मैं यही डाली। उसके बाद हम इसको अच्छे से मिक्स करें। बाद जो मिक्सर में मसाला लगा हुआ था पालक का, उसमें थोड़ा सा पानी डाल के वो वो भी डाल दी हूँ मैं। उसके बाद इसको अच्छे से मिक्स करेंगे हम, अच्छे से पकाएंगे, पालक का अच्छा फ्लेवर हो जाना चाहिए। उसके बाद मैं यहाँ पर एक कप फ्रेश क्रीम डाली हूँ, एकदम अमूल क्रीम वाली जो आती है वो वाली क्रीम डाली हूँ एक कप। आप लोग के पास जितनी क्वांटिटी है पालक की उस हिसाब से आप पनीर पालक सॉरी क्रीम डालिए। उसके बाद यहाँ पर मैंने Paneer के क्यूब्स ले ली हूँ जो फ्राई कर रहे थे। उसके बाद डाल के हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। अब ज़्यादा मिक्स मत करिएगा या तो पनीर आपकी टूट जाएगी, ब्रोक हो जाएगी। उसके बाद हम यहाँ पर टेस्ट के हिसाब से नमक डालेंगे, उसको मिक्स करेंगे। फिर टेस्ट अगर कम दिख रहा है आप लोगों को तो वापस डालिए। उसके बाद यहाँ पर मैं GARAM MASALA पाउडर डाली हूँ, घर का GARAM MASALA पाउडर बहुत टेस्टी वाला। उसके बाद इसको मिक्स करेंगे हम लाइट लाइट, ज़्यादा मिक्स करना नहीं है। और ये बनके रेडी है एकदम टेस्टी वाला। गैस का फ्लेम लो कर दीजिए, बंद कर दीजिए। उसके बाद हम इसको पराठे के साथ खाएंगे। ये देखिए माशाल्लाह एकदम टेस्टी टेस्टी वाली Palaak paneer बनके रेडी है। आप लोग घर में खाइए, ढाबे वाली टेस्ट आप लोगों को घर में मिलेगा। बहुत ही इजी वाली रेसिपी है ये, आप गेस्ट आए तो कोई भी अच्छे से बना सकते हैं। अब इसको मैं खा के बताऊंगी, देखिए बहुत टेस्टी बनी थी। आप लोग ज़रूर ट्राई करिए मेरी रेसिपी को, बहुत ही इजी बनने वाली रेसिपी है ये। ये देखिए माशाल्लाह सो यम्मी यम्मी वाली रेसिपी है ये एकदम खाने में। I hope आप लोगों को मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। तो don't forget to like, share, comment and thanks for watching my video. मिलते हैं अगली वीडियो के साथ।